महिला होमगार्ड को जल्द मिल सकता है अब मातृत्व अवकाश। गृह मंत्री अनिल विज महानिदेशक होमगार्ड के साथ जल्द करेंगे मंत्रणा। कामकाजी महिलाओं को मातृत्व अवकाश देना उनके अधिकारों में शामिल है, मगर अभी तक हरियाणा होमगार्ड में शामिल महिला जवानों को मातृत्व अवकाश नहीं मिलता है। इसके लिए गृह मंत्री अनिल विज ने पहल की है। गृह मंत्री डीजी होमगार्ड के साथ जल्द बैठक करेंगे। बैठक में इस मुद्दे को प्राथमिकता के आधार पर उठाया जाएगा। इस बैठक में तय किया जाएगा कि किस प्रकार महिला होमगार्ड जवानों को इसका लाभ दिया जा सकता है। अभी होमगार्ड जवानों को करीब नवासी दिन तक तैनाती दी जाती है, जिसका उन्हें लगभग आठ सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से भुगतान किया जाता है। ऐसे में होमगार्ड एसोसिएशन की लंबे समय से मांग है कि उन्हें लॉ एंड ऑर्डर में जिम्मेदारी संभालने का मौका दिया जाए, साथ ही उनके कार्य दिवस तीन सौ पैंसठ दिन किए जाएं, जैसा कि पड़ोसी राज्यों में लाभ दिया जा रहा है। बैठक में गृह मंत्री इस पर चर्चा करेंगे। जवानों को सेवानिवृत्ति पर नहीं होता है सहारा। दरअसल गृह मंत्री अनिल विज से अंबाला में होमगार्ड एसोसिएशन मिली थी, जिससे जिसने मांग उठाई थी कि सेवानिवृत्ति होने के बाद उनका कोई सहारा नहीं है, वह क्या करेंगे, कैसे परिवार का भरण पोषण करेंगे। उनकी मांगे थी कि होमगार्ड को निश्चित धनराशि का प्रावधान हो, जिससे वह सेवानिवृत्ति होने के बाद कोई कार्य कर सकें। इस मसले को भी गृह मंत्री अनिल विज ने एजेंडे में शामिल कराया है।